हेलो बच्चों, मैं आज आपको Class 10th का 2024 बोर्ड में आने वाला अंग्रेजी का ऐसा ट्रिक बताने वाला हूँ। अगर आपको अंग्रेजी एकदम नहीं आती है तो बोर्ड एग्जाम में आप लोग कम से कम 85 प्लस लाएंगे, 100% मैं बता देता हूँ, ठीक। मैं जो ट्रिक बताऊंगा केवल आपको वो ट्रिक हमेशा याद रखनी है, ठीक। सबसे पहले देखिए, मैं एक 2023 का बोर्ड एग्जाम का पेपर ले लिया हूँ, ठीक। 817 डीएन सेट का पेपर है, ठीक। सबसे पहले देखिए आपको समय कितने मिलेंगे, 3 घंटे 15 मिनट आपको क्या मिलेगा, समय मिलेगा। उसके बाद देखिए आप लोग, आप लोगों का ऐसा पेपर आने वाला है, जो पेपर रहेगा दो खंड में रहेगा, पार्ट ए और पार्ट बी में रहेगा, ठीक। मैं जो सा ट्रिक बताऊंगा केवल आपको वो ट्रिक याद रखनी है, आप बोर्ड एग्जाम में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर पाएंगे, ठीक, वो भी English के पेपर में। अगर आपको थोड़ी भी English नहीं आती है तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले देखिए पार्ट ए में आपका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेगा। जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेगा वो ऐसे रहेगा, एकदम सेम टू सेम ऐसा आएगा, केवल आपका क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन बदला रहेगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से क्वेश्चन नंबर थ्री तक आपको एक क्या दिया रहेगा, पैसेज दिया रहेगा। उस पैसेज के आ, हिसाब से आपको तीन क्वेश्चन दिया रहेगा। देखिए मान लीजिए कि एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन, ये जो तीन क्वेश्चन है आपको किससे करने हैं, उस पैसेज से करने हैं, ठीक। आपको मैं एमसीक्यू का ट्रिक नहीं बताऊंगा क्योंकि ये जो एमसीक्यू है ओएमआर सीट पे करना है और आपका ओएमआर सीट किस पे चेक होता है, मशीन में चेक होता है, ठीक। इसलिए मैं आपको 50 नंबर का क्या बताने वाला हूँ, सब्जेक्टिव बताने वाला हूँ कि आप लोग 50 नंबर का सब्जेक्टिव कैसे करेंगे, ठीक। सबसे पहले देखिए आप लोग ये जो क्वेश्चन है एमसीक्यू, इसका स्क्रीनशॉट लेते चलिएगा क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट पेपर है ये, ठीक। स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा आप लोग, केवल 20 एमसीक्यू आपके बोर्ड एग्जाम में आएगा, ठीक। उसके बाद देखिए मैं आपको क्या समझाने वाला हूँ, आप बोर्ड एग्जाम में कैसे English में बहुत ही अच्छा नंबर ला सकते हैं, केवल आप इतना समझ लीजिए। देखिए पार्ट बी में रीडिंग, सबसे पहले आपका आएगा reading. Read the following passage and answer the question that follow. आपका एक पैसेज दिया रहेगा जिसे पैसेज के हिसाब से क्या चार आपको क्वेश्चन दिए जाएंगे, जो कि कितने कितने नंबर का रहेंगे, दो, दो और एक नंबर। ये क्वेश्चन ए नंबर दो नंबर का रहेगा, बी नंबर दो नंबर का, सी नंबर दो नंबर का और डी नंबर कितने नंबर का रहेगा, एक नंबर का आपका रहेगा, ठीक। सबसे पहले देखिए A number, What did the king do when he found out that the man was innocent? सबसे पहले देखिए आपको इस क्वेश्चन में देखना है कि सबसे पहले द किंग कहाँ पे मिलता है, हमको किंग खोजना है इसमें पैसेज में। तो किंग कहाँ पे मिल जाएगा, किंग किंग किंग, मान लीजिए किंग यहाँ पे हमें मिल गया, ठीक। तो यहाँ से लेकर when the king visited the jail he told him that he was innocent, the king found out that it was true. केवल आप इतना लिख देंगे, आपको कितना नंबर मिल जाएगा, दो नंबर मिल जाएगा। केवल आपको ये ट्रिक लगानी है, ठीक। उसके बाद देखिए बी नंबर, बी नंबर आपको क्या कहता है, why was the shopkeeper surprise. तो आपको देखना है कि शॉपकीपर कहाँ लिखा है, ठीक, और सरप्राइज कहाँ पे लिखा है, ठीक। तो शॉपकीपर कहाँ पे लिखा है, देखिए शॉपकीपर, शॉपकीपर कहाँ पे है, शॉपकीपर यहाँ पे है, ठीक। तो यहाँ से the purchase all the words from the shopkeepers and set them free at this the shopkeeper was surprise. केवल आप इतना लिख लीजिए, ही से लेकर सरप्राइज के यहाँ तक, तो आपको कितना नंबर मिल जाएगा, दो नंबर मिल जाएगा, इस पे दो नंबर और इस पे दो नंबर, आपको क्या हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा, ठीक। उसके बाद देखिए C number, what did the man say to the shopkeeper, यानी कि आपको क्या खोजना है, इसमें मैन खोजना है, मैन आपको जरूर खोजना है वाक्य में। तो मैन कहाँ पे मिल जाएगा आपको, मैन यहाँ पे मिल जाएगा, यानी कि then the man said to him, ठीक, यहाँ से लेकर if you had been in prison like me for no fault you would have done this same, केवल आप इतना लिख दीजिए, आपको कितना नंबर मिल जाएगा, दो नंबर यहाँ से आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक। उसके बाद देखिए डी नंबर, जो डी नंबर है मैं आपको ये देखिए इसका भी ट्रिक है, अगर आपका एग्जामिनर ये देखता है तो आपको नंबर नहीं देगा डी नंबर का, क्योंकि इसमें देखिए क्या लिखा है, which word in the passage is opposite of sold, यानी कि सोल्ड का आप लोग, आप लोग क्या बताना है, अपोजिट बताना है। तो इसका क्या होता है, परचेस होता है। आप लोग अगर नहीं आए तो इस पैसेज में कोई भी एक शब्द उठाकर क्या कर लीजिए, लिख लीजिए। मान लीजिए कि मैंने क्या उठा लिया यहाँ से, मान लीजिए मैंने शॉपकीपर उठा लिया, ठीक, यानी कि मान लीजिए मैंने सरप्राइज उठा लिया, तो सरप्राइज आप लिख लिख दीजिएगा। आपको क्या, अगर एग्जामिनर देखेगा तो नंबर तो नहीं देगा, इतना तो क्लियर बात है। अगर एग्जामिनर ने नहीं देखा तो आपको एक नंबर इससे मिल जाएगा, ठीक। उसके बाद देखिए, लेकिन इस पे दो दो नंबर आपके एकदम नहीं कटने वाले हैं, ठीक। उसके बाद देखिए बी नंबर आपका दूसरा नंबर क्या आएगा, राइटिंग आएगा। Write a letter to your father requesting him to send your three thousand rupees for purchasing the book, यानी कि आपको किस पे लिखना है, फादर पे एक ऐसा एक लेटर लिखना है जो कि आपको थ्री थाउजेंड रुपीज़ के लिए लेटर, किताब खरीदने के लिए क्या लिखना है, लेटर लिखना है। तो आप लोग क्या करेंगे, अगर आपको नहीं आ रहा है तो सबसे पहले देखिए एक यहाँ से उठाइए, a letter to father requesting him to sell send you three thousand rupees for purchasing the book, यानी कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक क्या कर लीजिए, आप लिख लीजिए। उसके बाद देखिए क्या करिए, इस पैसेज में से, इस पैसेज में से कहीं से मान लीजिए मैं यहाँ से उठा रहा हूँ, ठीक, यहाँ से उठा करके मैंने तीन से देखिए मान लीजिए द किंग, द किंग से उठाया और मान लीजिए कि मैंने कहाँ तक लिख दिया, फोर सेल तक लिख दिया। उसके बाद नीचे आप लिख अपना नाम लिख दीजिएगा, ठीक, और लिख दीजिए कि मैं, मैं Class 10th में पढ़ता हूँ, ठीक, I study in class 10th, केवल आप इतना लिख दीजिएगा। आपको क्या मिलेगा, इस पर फुल नंबर मिलेगा, ठीक, क्वेश्चन नंबर टू पे, ठीक। ऐसे ही सेम टू सेम आप ऐसे इसको भी कर सकते हैं, इसको भी कर सकते हैं, ठीक। उसके बाद देखिए question number three, question number three आपका क्या है, Write a report of on election scene in about eighty से एटी से हंड्रेड वर्ड, ठीक। आपको हिंट दिया गया है, हिंट इतना दिया गया है, ठीक। तो आप लोग मान लीजिए कि आपको ये क्वेश्चन नंबर थ्री एकदम नहीं आता है तो आप लोग क्या करेंगे, सबसे पहले देखिए आप लोग एमसीक्यू में चले जाइए। किस पे चले जाइए, एमसीक्यू में चले जाइए। एमसीक्यू में मान लीजिए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में आपको एक पैसेज दिया रहेगा, तो पैसेज के यहाँ से इट के यहाँ से उठाइए और पूरा पैसेज लिख दीजिए आप, ठीक, आपको फुल नंबर मिल जाएगा, ठीक। उसके बाद देखिए आपका कौन सा नंबर था आपका, उसके बाद देखिए कौन सा ग्रामर का पोर्शन यहाँ से स्टार्ट हो गया। आप लोग इसको भी ऐसे कर सकते हैं या इसको करिए, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे और लिखा है, ठीक। उसके बाद देखिए ग्रामर का पोर्शन, चौथा नंबर है क्या, पहला rewrite the following sentence by changing into indirect speech. ये जो सेंटेंस दिया है इसको आप लोग को इनडायरेक्ट स्पीच में क्या करना है, कन्वर्ट करना है। तो आप लोग क्या करेंगे, अगर आपको एकदम नहीं आता है ग्रामर तो आप देखिए क्या करिए, my friend said to me, केवल आप लिखना इतना लिख लीजिए, ठीक, my friend said to me, और ये इन्वर्टेड कॉमा, इन्वर्टेड कॉमा के जब इसे जब तोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, डेट लगा, लगा दीजिएगा, क्या लगा देंगे, डेट आप लोग लगा देंगे। उसके बाद देखिए please give me your book for three days, केवल आप इतना लिख दीजिए। अगर आपका एग्जामिनर ध्यान से चेक करेगा तो आपका एक नंबर काट लेगा, अगर नहीं ध्यान से चेक करेगा तो एक नंबर आपका क्लियर है इसमें, ठीक, हंड्रेड परसेंट एक नंबर क्लियर है, ठीक। उसके बाद बी नंबर देखिए, changing the following into passive voice, do not insult the poor, इस पे जैसे आप किए हैं ऐसे ही इसको भी कर दीजिएगा, ठीक। उसके बाद punctuate the following, the teacher said to the boys do not abuse anyone, ठीक, इसको भी ऐसे ही करिएगा। उसके बाद translate the following into English, इसे आपको English में बदलना है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि क्वेश्चन नंबर फोर आप लोग सबसे लास्ट में करिएगा, ठीक, क्योंकि आप लोग अगर आपको इंग्लिश थोड़ी भी नहीं आती है तो इसको लास्ट में करिएगा। अगर आपको ग्रामर आता है तो इसे पहले कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, नहीं आता है तो लास्ट में करिएगा, वरना नंबर आपका ज़्यादा कट सकता है। उसके बाद लिटरेचर का पोर्शन देखिए, question number five, answer the following question in about thirty से फोर्टी वर्ड ईच, ठीक। उसके बाद देखिए पहला नंबर क्या दिया है, why did the post master send a reply to Lencho first letter address to God, ठीक, आपका पहला नंबर दिया है, इसका आंसर आपको लिखना है। तो आप लोग इसका आंसर कैसे लिखेंगे, ठीक, आपको कुछ नहीं आता है तो इसी पैसेज में फिर से आप लोग आ जाइए, ठीक। इसी पैसेज में देखिए क्या लिखा है, आप लोग बीच में से उठाइए, मान लीजिए मैंने लक से उठाया, लक से उठा करके मैंने कहाँ तक कर दिया, मैंने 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 मान लीजिए यहाँ तक कर दिया, ठीक, यानी कि थोड़ा छोटा भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक। जैसे मान लीजिए मैंने कर दिया लक, लक कर यहाँ से लक से उठाया, लक पर ख़त्म कर दिया, ठीक, तो आपको फुल नंबर मिल जाएंगे बोर्ड एग्जाम में, ठीक, केवल आप इतना करिए। उसके बाद देखिए, इसके बाद हम लोग का कौन सा आएगा, बी नंबर देखिए, What does Anne Frank say about her father and grand grandmother in her diary? ठीक, उसके बाद देखिए आप लोग को एकदम नहीं आता है तो फिर से आप क्या करिए, पैसेज में आइए। पैसेज में वैसे ही मान लीजिए कि मैंने कहाँ से उठाया, इट के यहाँ से उठाया, इट के यहाँ से उठा करके मैंने कहाँ पे ख़त्म कर दिया, मान लीजिए कि मैंने ख़त्म कर दिया, ले जैसे क्या मैंने ख़त्म कर दिया, ठीक। तो केवल आप इतना लिख दीजिए, आपको क्या मिल जाएगा, फुल नंबर मिल जाएगा, ठीक। उसके बाद देखिए अगला नंबर, अगला नंबर आपका क्या है कि answer any one of the following in about sixty word. मैंने आपको एक बात बहुत ही महत्वपूर्ण बताना भूल गया, ठीक, बहुत ही महत्वपूर्ण बात। सबसे पहले देखिए, अगर आप लिख रहे हैं क्वेश्चन नंबर फाइव ए का आंसर, तो आप सबसे पहले देखिए आंसर आप लोग स्टार्ट कहाँ से करेंगे, तो ये यहाँ से स्टार्ट करिए। The post master send a reply to Lencho first letter address to God. उसके बाद कहाँ से करिए, उसके बाद मैंने कहा कि लक से उठाइए और लक पे ख़त्म कर दीजिए, ठीक, आपको फुल नंबर मिल जाएगा। ऐसे आपको कर रहा है, ठीक। उसके बाद देखिए बी नंबर, मान लीजिए एनी फ्रैंक से उठाइए और डायरी तक लिखिए, उसके बाद जो पैसेज में था उसे आप लिख दीजिए, ठीक। तो आप लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स कैसे करेंगे, answer any one of the following in about sixty word. तो आप लोग देखिए ए नंबर का कैसे करेंगे, what were the difficulties faced by Nelson Mandela in achieving freedom for his people, ठीक। केवल आप देखिए कैसे लिखेंगे, आपको फुल नंबर मिलने वाला है बोर्ड एग्जाम में। सबसे पहले देखिए आप लोग इस क्वेश्चन में से द के यहाँ से उठाइए और पीपल के यहाँ क्या करिए, खत्म कर दीजिए, ठीक। यानी कि the difficulties faced by Nelson Mandela in achieving freedom for for his people, आप ये इतना लिखिए। उसके बाद कोई आप क्या कर लीजिए, पैसेज उठा लीजिए। मान मान लीजिए कि मैंने कहाँ से एक पैसेज उठा लिया और यहाँ से उठा लिया और मैंने कहाँ पे खत्म कर दिया, ट्रू के यहाँ खत्म कर दिया, ठीक। केवल आप दो पैसेज लिख दीजिए, आपको क्या मिलेगा, फुल नंबर मिल जाएगा। उसके बाद देखिए अगला नंबर, अगला नंबर आपका क्या है, How has the poet observe nature in in the poem dust of snow. आपको इसको याद कर लीजिएगा, ठीक, वरना आपको अगर नहीं याद आ, हो पा रहा है तो आप लोग क्या करिएगा, सबसे पहले देखिए आप पैसेज खोलिए, पैसेज क्या से मैंने मा-, मान लीजिए कि ही के यहाँ से उठाया, ही के यहाँ से उठा करके मैंने कहाँ खत्म कर दिया, सेम क्या खत्म कर दिया, ठीक। तो आपको क्या मिल जाएगा, फुल नंबर मिल जाएगा, ठीक। उसके बाद देखिए आपका अगला नंबर क्या है, आप इसे कीजिए या इसे कीजिए, write four line of any poem prescribed in our syllabus, do not copy the line given in this question paper, ठीक। आपके जो क्वेश्चन पेपर में नहीं आया, आया है उसका एक पोएम लेकिन आप ये कीजिए या ये कीजिए, ठीक। उसके बाद देखिए write the central idea of any one of the following poem in about forty से फिफ्टी वर्ड, ठीक। तो आपको इन ती, तीन दिया है, तीन में से कोई आपको क्या करना है, इन तीनों में से कोई आपको एक करना है, ठीक। अगर आपको नहीं आया तो आप लोग क्या करेंगे, आप लोग क्या खोलेंगे, अपना पैसेज खोलेंगे। पैसेज खोल करके द किंग, द किंग से उठाया तो अब, अब खत्म कहाँ पे कर देंगे आप लोग, मान लीजिए सेल के यहाँ खत्म कर दिए। अपने हिसाब से कम से कम, कम से कम पचास वर्ड का आप लोग लिखिएगा, ठीक।
उसके बाद देखिए question number nine, question number nine अब क्या कहता है, answer any one of the following in about thirty से फोर्टी वर्ड। पहला नंबर है what was the only way to save Tricki. इन दोनों में से कोई आपको क्या करना है, एक करना है, ठीक। तो मान लीजिए मैंने ये कर दिया, ठीक। तो सबसे पहले क्वेश्चन क्या से उठाइए, the only way to save Tricki, ठीक। उसके बाद ट्रिकी के यहाँ से क्या लिख दीजिएगा आप, एमसीक्यू का, एमसीक्यू का क्या उठाइएगा, पैसेज उठाइएगा। उसके बाद देखिए मान लीजिए मैंने एक पैसेज उठा लिया और मैंने कहाँ से स्टार्ट किया, मान लीजिए मैंने स्टार्ट किया लक के यहाँ से स्टार्ट किया, फिर लक पे ख़त्म कर दिया, ठीक। तो आपका क्या मिल जाएगा, फुल नंबर मिल जाएगा। देखिए ये क्वेश्चन कितने नंबर का है, तीन नंबर का क्वेश्चन है, ठीक। और दसवां नंबर देखिए, आंसर यानी one of the following in about sixty word, आपको सिक्सटी वर्ड में लिखना है और कितने नंबर का क्वेश्चन है, चार नंबर का आप लोगों का क्वेश्चन है, ठीक। और दो, दो, दो क्वेश्चन दिया है, आपको कोई एक क्वेश्चन कर देंगे तो आपको कितना नंबर मिल जाएगा, चार नंबर मिल जाएगा। सबसे देखिए राइट कैरेक्टर के बारे में क्या आपको लिखना है, इनका जीवन परिचय आपको लिखना है। तो आप लोग क्या करेंगे, अगर आपको नहीं पता रहेगा तो क्या करेंगे, सबसे पहले आप लोग क्या उठाएंगे, अपना एक पैसेज उठाएंगे। मान लीजिए कि मैंने एक पैसेज उठा लिया यहाँ पे, ठीक, it is not luck but, अब यहाँ से उठा लिया आप तो कहाँ तक, कहाँ से ख़त्म करेंगे, कम से कम आप लोग पाँच से छः लाइन, कम से कम पचास से साठ वर्ड अवश्य लिखेंगे। यहाँ से उठाइए पचास से साठ वर्ड लिख दीजिए, ठीक। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पे ऐसी ही वीडियो आपको हमेशा प्रोवाइड की जाती है। अगर आपका कोई भाई, भाई बंधु है जो भी class ten two thousand twenty four board exam की तैयारी कर रहा है, आप उस चैनल के बारे में अवश्य शेयर करिए, क्योंकि वो भी बोर्ड एग्जाम में नाइन्टी फाइव प्लस ला सके, ठीक। Thank you.